प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। पिछले भाग में हमने जाना कि जो अपने पर्ण कुटीर से निकला हुआ बालक ब्रह्मचारी वटु, उसकी आकृति, उसका वर्णन हमने कवि के माध्यम से प्राप्त किया। कवि ने बहुत ही सुंदर शब्दों में, बहुत ही अत्यंत सरल भाषा में उस विप्रवटु का वर्णन किया है। आगे की कथा को, आगे के भाग को, आगे के गद्यांश को हम समझते हैं। कदली दल कुंजायितस्य एतत् कुटीरस्य समन्तात् पुष्पवाटिका पुरतः परम पवित्र पानीयं परसहस्र पुंडरीक पटल परिलसितं पतत्रिकुलकूजित पूजितं पयः पूरितं सर आसीत्। दक्षिणतश्चैको निर्झर झर्झर ध्वनि ध्वनित दिगंतरः फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंग कुलाक्रमणाधिक विनत शाख शाखी समूह व्याप्तः सुंदर कंदरः पर्वतखंड आसीत्। आइए इस गद्य खंड के अर्थ को समझते हैं। कदली दल कुंजायितस्य अर्थात कदली यानी केले, केले के पत्तों से कुंज के समान शोभा को प्राप्त, एतत् कुटीरस्य इस कुटीर के समन्तात् चारों ओर पुष्प वाटिका, पुष्प से बनी हुई पुष्पों से निर्मित वाटिका विद्यमान है। पुरत पूर्वतः पूर्व दिशा की ओर परम पवित्र पानीयम अर्थात परम पवित्र पानी से निर्मित जल को यहाँ परम पवित्र कहा गया है। ऐसे पानी से, ऐसे जल से निर्मित सर का यहाँ पर वर्णन किया है। परः सहस्र पुंडरीक पटल परिलसितम, परः सहस्र यानी सहस्राधिक, हजारों से भी अधिक संख्या में पुंडरीक पटल, पुंडरीक अर्थात श्वेत कमल, श्वेत कमल के समूह से परिलसितम अर्थात शोभायमान, पतत्री कुल कूजित पूजितम, पतत्री यानी पक्षी समुदाय, कुल यानी उनका समूह, पक्षी कुल के समूह से कूजित उनकी आवाजों से गुंजायमान पू, अतः पूजित, पयः पूरितम, पय से यानी पानी से, जल से पूरित, पूर्ण भरा हुआ, रिक्त नहीं है, परिपूर्ण है, ऐसा सरह, सर यानी सरोवर आसीत था। दक्षिणतः यह पूर्व दिशा में विद्यमान था। अब दक्षिण की ओर बता रहे हैं, दक्षिणतः एको निर्झर झरझर ध्वनि ध्वनित दिगंतरः, निर्झर यानी झरने को कह रहे हैं, झरझर ध्वनि। उस झरने की ध्वनि कैसी है? झरझर। ऐसी ध्वनि से ध्वनित यानी सभी और उस ध्वनि से गुंजायमान दिगंतर, सारी दिशाएँ उस ध्वनि से ध्वनित है यानी सभी दिशाएँ उस ध्वनि से व्याप्त हैं। ऐसे फल पटला स्वाद, फल सभी जानते हैं, पटल यानी समूह, फल पटलों के समूह से, फल पटलों के समूह से उनके स्वाद से, आस्वाद यानी टेस्ट यानी स्वाद से चपलित यानी चंचल हो चुकी है, चंचु यानी चोंच जिनकी। ऐसे पतंग कुल क्रमणा अधिक, पतंग यानी यहाँ पुनः पक्षियों के लिए आया है। ऐसे पक्षी फलों के समूह के आस्वाद से चपलित यानी चंचल हो चुकी है चोंच जिनकी, ऐसे पक्षियों के समुदाय के आक्रमण से, आक्रमण अर्थात उनके वारंवार वहाँ आने से। अधिक विनत, वह विनत नहीं है, विनत तो वह पूर्व में ही है, तथापि आक्रमण के कारण अधिक विनत और भी अधिक झुके हुए शाख शाखी समूह व्याप्त, अधिक विनत अधिक झुकी हुई शाखाओं वाले शाखी यानी वृक्ष समूह से व्याप्त सुंदर कंदरः, सुंदर कंदराओं वाला पर्वत खंड आसीत, एक पर्वत का खंड यानी एक पर्वतमाला वहां पर थी। इस गद्य खंड में जो विशेष शब्द आए हैं उनको समझते हैं। यहाँ आया था कदली दल कुंजायितस्य, अर्थात कदलीनाम दलैः कुंजायितः, कदली दल कुंजायितः तस्य कदली दल कुंजायितस्य। यहाँ पर पूर्व में कदलीनाम दलैः कदली दलैः तैः कुंजायितः कदली दल कुंजायितः, इस प्रकार यहाँ पे पूर्व में षष्ठी तत्पुरुष अनंतर तृतीया तत्पुरुष, इस प्रकार समास का विधान किया गया है। परमं च तत्पवित्रम चेति परम पवित्रम, यहाँ पर कर्मधारय तत्पुरुष, तदनंतर तादृशं पानीयं यस्य तत् परम पवित्र पानीयं बहुव्रीहि। पतत्रीणां कुलम पतत्रीकुलम, षष्ठी तत्पुरुष, तस्य कूजितं पतत्रीकुलकूजितं, पुनः षष्ठी तत्पुरुष, तेन पूजितं तेन पतत्रीकुलकूजितेन पूजितं पतत्रीकुलकूजित पूजितम। इस प्रकार इस समस्त पद्य का निर्माण होता है, इस समस्त पद का निर्माण होता है। पतत, यहाँ पर पतत्री शब्द आया है जिसका अर्थ है पक्षी। इसके लिए अमरकोश में अन्य भी शब्द बताए हैं जैसे पतत्री, पत्री, पतग, पतत, पत्र, रथांडज इत्यादि शब्द, ये सभी समानार्थक हैं। आगे निर्झर झरझर ध्वनि ध्वनित दिगंतर यह पद आया था। इसमें झरझर ध्वनि ही झरझर ध्वनि, झरझर रूपः ध्वनि, झरझर ध्वनि, यहाँ पे मध्यम पदलोपी समास है जिसको शाक पार्थिवादिवत उसकी रूप सिद्धि होती है। निर्झराणाम झरझर ध्वनि ही, निर्झर यानी झरनों की, निर्झराणाम झरझर ध्वनि ही, निर्झर झरझर ध्वनि, तेन ध्वनितः, निर्झर झरझर ध्वनि ध्वनितः, तादृशानि दिगंतराणि यस्य स निर्झर झरझर ध्वनि ध्वनित दिगंतरः। इस प्रकार यहाँ पे पूर्व में तत् तत्पुरुष के साथ अंत में बहुव्रीहि से समस्त पद का, इस समस्त शब्द का निर्माण होता है। अग्रिम पद है फल पटलास्वाद चपलित चंचु पतंग कुलाक्रमणाधिक विनत शाख शाखी समूह व्याप्तः। थोड़ा सा लंबा है लेकिन समझने में थोड़ी आसानी होगी, सरलता होगी यदि हम समास को समझते हैं। कहा कि फलानाम पटलम, पटल का अर्थ समूह मैंने बताया था, फलानाम पटलम फलपटलम, तस्य फलपटलस्य समूह आस्वादः फलपटलास्वादः, तेन फलपटलास्वादेन चपलिताः चंचलीकृताः चंचवः ते फलपटलास्वाद चपलित चंचवः, येषां ते पतंगाः पक्षिणः फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंगाः, तेषां कुलं फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंगकुलं, तस्य आक्रमणं, तस्य कुलस्य आक्रमणं फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंगकुलाक्रमणं, तेन अधिक विनता शाखाः फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंगाकुलक्रमणाधिक विनत शाखाः, येषां ते तादृशाः शाखिनः फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंगकुलाक्रमणाधिक विनत शाख शाखी समूह, तेन व्याप्तः फलपटलास्वाद चपलित चंचु पतंग कुलाक्रमणाधिक विनत शाख शाखी समूह व्याप्तः। इस प्रकार यह समस्त पद बनेगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अग्रिम गद्य पाठ है। यावदेश ब्रह्मचारी वटुः अलिकुंजम उद्धूय कुसुमकोरकान् अवचिनोति तावत् तस्यैव सतीर्थ्यो अपरः तत्समानवयाः कस्तूरिका रेणुरूषित इव श्यामः चंदन चंदनचर्चित भालः कर्पूरागुरुच्छोदछूरित वक्षो बाहुदण्डः सुगन्धपटलैरुन्निद्रयन्निव निन्द्रामन्थराणि कोरक निकुरम्बरान्तर सुप्तानि मिलिंद वृंदानि झटिति समुपसृत्य निवारयन् गौरवटुम एवं अवादीत। अर्थात यावद एष ब्रह्मचारी, जिसका अभी तक वर्णन चल रहा था, वह ब्रह्मचारी वटु अलीकुंजम उद्धूय, अली यानी भ्रमर समुदाय को उद्धूय हटा करके कुसुम कोरकान अवचिनोति, कुसुम की कोरक यानी कुसुम की कलियों को, फूलों की कलियों को अवचिनोति चुनता है। तावत तभी अचानक से तस्यैव सतीर्थ्यः, उसका सतीर्थ, तीर्थ का मतलब होता है, यह तीर्थ शब्द गुरु के लिए कहा गया है, और सतीर्थ यानी अंतेवासी। जैसे हम जानते हैं जो ब्रह्मचारी जो विद्यार्थी एक ही गुरु के अधीन होकर निवासरत होकर उनसे शिक्षा ग्रहण करते हैं, उनको सतीर्थ कहते हैं। तो कहा सतीर्थ्यः अपरः तत्समान वयाः, अन्य ब्रह्मचारी जो उसी के समान आयु वाला था, सतीर्थ था, वह वहाँ पर आता है। और वह कैसा है? कस्तूरिका रेणुरूषित। कस्तूरिका हम सभी जानते हैं, मृग की नाभि से प्राप्त होने वाला सुगंधित वस्तु, सुगंधित वस्तु विशेष को कस्तूरिका कहते हैं। उसकी रेणु यानी उसकी धूली से रूषित यानी धेनु जिसके माथे पर लगे हुए इव शब्द का यहाँ प्रयोग किया है। इव श्याम यानी कस्तूरिका के रेणु के समान जो श्याम वर्ण का है। चंदन चर्चित भालह, जिसका भाल जिसका कपाल चंदन चर्चित यानी चंदन के लेप से परिपूर्ण है। कर्पूरा गुरु छोद छुरित वक्षो बाहुदंड, कर्पूर और अगुरु इनको आ, हमारे यहाँ पर आयुर्वेद में भी इनके लेप को क्षुरोवेदना आदि उपचारों में प्रयोग किया जाता है। तो कहा है कि कर्पूरा गुरु छोद यानी उनके चूर्ण से छुरित यानी आप्लावित परिपूर्ण है, जिसका वक्ष यानी छाती और बाहुदंड उनके भुजदंड जो है वो कर्पूर और अगरू के चूर्ण से परिपूर्ण है, जिस ब्रह्मचारी की अभी चर्चा चल रही है। सुगंध पटल ही, इसीलिए वह क्या है, सुगंधित है। और उन्निद्रयन्निव अपने सुगंध पटली पटलों से यानी अपने सुगंध के समुदाय से उन्निद्रयन्निव निद्रा को हटाते हुए, नींद से हटाते हुए, निद्रा मंथराणी, निद्रा के कारण जो मंथर हो चुके हैं, आलस्य को प्राप्त हो चुके हैं, ऐसे कोरक निकुरंब अंतराल सुप्तानी, कोरक यानी कलियों के समूह के अंदर सोए हुए, अंतराल उनके बीच अंदर सोए हुए सुप्तानी, मिलिंद वृंदानी भ्रमर समुदाय को झटिति समुपश्रित्य, मिलिंद वृंदानी उन्निंद्रयनिव यानी भौरों को जो कि कलियों के बीच में सोए हुए हैं उनको अपनी सुगंध से, जो कि कर्पूर और अगरू के शोध से यानी चूर्ण से परिपूर्ण है, उनकी सुगंध से यानी और भी अधिक सुगंधित होकर के मानो उनकी निद्रा को तोड़ करके उन भ्रमरों को बता रहा है कि प्रातःकाल हो चुके और सुगंध लेने के लिए आप यहाँ पर आ सकते हैं। इस प्रकार से कवि ने उपमा दी है। झटिति समुपश्रित्य, शीघ्र ही उसके पास पहुंचकर निवारयन, जो ब्रह्मचारी पुष्प चयन में लगा हुआ था उसे रोक करके गौरवटुम, क्या नाम है उसका, गौरवटु, जो कि पुष्प चयन में लगा हुआ था उसे एवं अवादित, इस प्रकार से उसे कहा। तो इस संपूर्ण गद्य खंड में सामान्य रूप से बताया गया है कि जो गौरवटु है वह पुष्पावचय में लगा हुआ है और उसी समय उसका समान वयस्क साथी वहाँ पर पहुँचता है और उस समान वयस्क साथी की यहाँ पर विशेषताएं यहाँ पर दृष्टिगोचर होती है जो कवि ने यहाँ कही है। इस गद्य खंड में जो विशेष बातें आई है, समान सतीर्थ शब्द आया है। सतीर्थ शब्द का अर्थ है समाने तीर्थे, तीर्थ यानी गुरु, समाने तीर्थे वसतीति सतीर्थ्यः, समान तीर्थे वासी इत्यनेन सूत्रेण अत्र यत् प्रत्ययः विधीयते तीर्थे इत्यनेन सादेशः। कस्तूरिकायाः रेणवः, कस्तूरिका रेणवः, ताभिः कस्तूरिका रेणुभिः रूषितः चर्चितः परिलिप्तः, कस्तूरिका रेणुरूषितः। अग्रिमः तत्र शब्दः वर्तते चन्दनेन चर्चितं लिप्तं चन्दनचर्चितं, चन्दनचर्चितं भालं यस्य स चन्दनचर्चितभालः। यहाँ पर बहुव्रीहि समास, पूर्व में यहाँ पर तृतीया तत्पुरुष और अनंतर यहाँ पर बहुव्रीहि समास है। कर्पूर मिश्रितः अगुरुः, यहाँ पर शाक पार्थिवादिवत मध्यम पदलोपी समास है। तस्य क्षोदः कर्पूरागुरोः क्षोदः कर्पूरागुरुच्छोदः, तेन छूरितं कर्पूरागुरुच्छोदछूरितं वक्षश्च अनंत, यहाँ पर तत्पुरुष समास है यहाँ तक। इसके बाद वक्षश्च बाहुदंडौ च वक्ष बाहुदंडम, यहाँ पर समाहार द्वंद्व समास है। और पुनः समस्त पूर्ण पद को एक साथ करेंगे, कर्पूरागुरुच्छोद छूरितम वक्षो बाहुदंडम यस्य स कर्पूरागुरुच्छोदशूरितम वक्षो बाहुदंडम। इस प्रकार से इस समस्त पद का निर्माण होता है। आगे बढ़ते हैं। आगे है अलम भो अलम मयैव पूर्वम अवचितानि कुसुमानि त्वं तु चिरं रात्रावजागरीरिति क्षिप्रं नोत्थापितः गुरुचरणा अत्र तडागतटे संध्यामुपासते संस्थापिता मया निखिला सामग्री तेषां समीपे या च सप्तवर्षकल्पां यावनत्रासेन निःशब्दं रुदतीं परमसुन्दरीं कलितमानवदेहामिव सरस्वतीं सान्त्वयन् मन मरन्दमधुरा अपह पाययन् कंदखण्डानि भोजयन् त्वं त्रिया त्रियामाया यामत्रयम् अनैषीः सेयम् अधुना स्वपिति उद्बुध्य च पुनः तथैव रोदिष्यति तत् परिमार्गणीयानि एतस्याः पितरौ गृहं च। इसके सरलार्थ को समझते हैं। कहता है वह बटु अलम भो अलम, हे साथ अपने साथी के लिए प्रयोग करता है कि अलम अर्थात रुक जाओ, छोड़ दो इस कार्य को। मयैव पूर्वम अवचितानि कुसुमानि, मया एव मैंने ही पूर्व में पुष्पों का अवचय यानी पुष्पों का चयन कर लिया है। त्वं तु चिरम रात्रौ अजागरीहि इति, तुम चिरकाल तक चिररात्रि तक जाग रहे थे।
क्षिप, अतः क्षिप्रम नोत्थापितः, इसलिए आपको शीघ्र नहीं जगाया गया है, नहीं उठाया गया है। गुरुचरणाः, हमारे आचार्य प्रवर, अत्र तडाग तटे, इसी तडाग के तट पर, सरोवर के तट पर संध्यामुपासते, संध्या उपासना कर रहे हैं। संस्थापिता मया निखिला सामग्री तेषां समीपे, मैंने संपूर्ण सामग्री उनके पास रख दी गई है। याम च सप्तवर्ष कल्पाम, जिस लगभग सात वर्ष की अवस्था वाली, सात वर्ष की आयु वाली, यावन त्रासेन, यवनों से होने वाले त्रास यानी दुख दर्द से निशब्दम, शब्द रहित होकर रुदतीम रोती हुई, अर्थात शब्द रहित रोते समय आवाज़ें छोड़कर केवल और केवल उसके मुंह में चित्कार मात्र है, उसी को यहाँ कवि कह रहे हैं। परम सुंदरीम, जो कि अत्यंत सुंदर है, और कलित मानव देहाम इव, जिस मानव शरीर को धारण की हुई साक्षात सरस्वती को सांत्वयन, उन्हें सांत्वना देते हुए, मरंद मधुरा अपह पाययन, अत्यंत मधुर जल को पिलाते हुए, जो कि मरंद यानी औषधीय यानी फल पुष्पों के पराग से, पुष्पों के पराग के कारण मधुर हो चुके हैं, ऐसे पेय को पिला करके कंद खंडानि भोजयन, कंद जो है ये वनांत में रहने वाले वनेचर लोगों का एक भोजन विशेष होता है, उन कंद खंडों को खिलाते हुए त्वम त्रियामायाः, तुमने त्रियामा यानी रात्रि, रात्रि के लिए यहाँ त्रियामा शब्द प्रयोग है, त्रियामायाः यामत्रयम, तीन याम तुमने अनैशी ही बिता दिए हैं, व्यतीत कर दिए हैं। भारतीय संस्कृति में दिन और रात्रि को, इस संपूर्ण समय को आठ प्रहर यानी आठ यामों में विभाजित किया गया है। दिन के चार प्रहर और रात्रि के चार प्रहर, जिसमें दिन के प्रहरों को हम सभी जानते हैं, पूर्वाह्न, मध्याह्न, अपराह्न और सायंकाल। इस रूप में चार प्रहर है जो कि तीन तीन घंटे यानी तीन तीन होरात्मक काल होता है जिनका। और रात्रि के चार प्रहर, जिनमें प्रथम प्रहर है प्रदोष, तदनंतर निशीथ, तदनंतर त्रियाम और तदनंतर उषा काल। तो इस प्रकार से रात्रि के समय को भी चार प्रहरों में यानी बारह घंटों में विभाजित किया गया है, जिसके निशित और त्रियामा ये जो दो प्रहर है ये शयन के लिए, सोने के लिए निर्धारित किए गए हैं। और जो उषा काल है उसको प्रथम काल जो कि हमारे अध्ययन, अध्यापन, नित्य कर्मों और सभी अभिलषित पदार्थों के लिए वहाँ पर स्वीकार किया गया है। तो ब्रह्मचारी हो अथवा किसी भी आश्रम में निवासरत हो, वह वानप्रस्थ हो, गृहस्थ हो, संन्यस्त हो, कोई भी इस उषस काल में उठ करके अपने नित्य कर्म संपादित करके अध्ययन, अध्यापन और या उसका जो भी प्रसंग है उसमें वो प्रवृत्त होता है। कहा गया है, मनुस्मृति में कहते हैं कि ब्राह्मे मुहूर्ते उत्थाय धर्मार्थौ चानुचिंतयेत।
अर्थात ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके इस उषस काल को ही ब्रह्म मुहूर्त कहा गया है। और इस मुहूर्त को, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था, इस ब्रह्म मुहूर्त को ब्रह्मचारी के लिए अत्यंत उपादेय माना गया है। तो सेयम अधुना स्वपीति, कहा कि वह बालिका सा इयम अधुनापि स्वपीति, वह अभी भी सो रही है। उद्बुद्ध्य च, उठ करके पुनस्तथैव रोदिष्यति, तथैव सा पुनः रोदिष्यति, अतः तत् परिमार्गणीयानि, अस्माभिर्किं करणीयं? परिमार्गणीयं, शोधनीयं किम्? एतस्याः पितरौ गृहं च, एतस्याः बालिकायाः गृहं शोधनीयं, तस्याः पितरौ च शोधनीयौ। अतः ब्रह्मचारी कहता है कि हमें करना क्या है कि उसके माता-पिता और उसके घर को हमें ढूंढना है, जिससे कि उस बालिका को समय पर अपने माता-पिता को सौंप दिया जा सके। आइए इस गद्य खंड के कुछ विशेष शब्दों को समझते हैं। मानवानाम देह, मानव देह, यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष, और कलितः धृतः मानव देह यया सा कलित मानव देहा ताम कलित मानव देहाम, पुनः बहुव्रीहि समास। त्रियामायाः त्रयो यामाः यस्यां सा त्रियामा, तस्याः त्रियामायाः। यहाँ पर निशा, शर्वरी, रात्रि, क्षणदा, क्षपा इत्यादि शब्द, विभावरी, तमस्विनी, रजनी इत्यादि शब्द इसके पर्यायवाची के रूप में प्रयोग हुए हैं। अजागरी शब्द यहाँ पर जागरी निद्राक्षय धातु से लुंग लकार में बनता है। सप्तवर्ष कल्पाम में भी पूर्ववत ही ईषत् समाप्ति के अर्थ में कल्प प्रत्यय का विधान किया गया है। अनेशी शब्द भी लुंग लकार में णीय प्रापणे धातु से लुंग लकार में मध्यम पुरुष एक वचन में बनता है। अग्रे मूल पाठः। इति संश्रुत्य उष्णं निःश्वस्य यावत् सोऽपि किंचित् वक्तुमियेष तावत् एकस्मात् तावत् अकस्मात् पर्वतशिखरे निपपात उभयोर्दृष्टिः। तस्मिन् पर्वते आसीत् एको महान् कन्दरः, तस्मिन्नेव महामुनिरेकः समाधौ तिष्ठति स्म। कदा स समाधिम् अङ्गीकृतवान् इति कोऽपि न वेत्ति। ग्रामणी ग्रामीण ग्रामाः समागत्य मध्ये मध्ये तं पूजयन्ति, प्रणमन्ति, स्तुवन्ति च। तं केचित् कपिल इति, अपरे लोमश इति, इतरे जैगीषव्य इति, अन्ये च मार्कण्डेय इति विश्वसन्ति स्म। स एव अयम् अधुना शिखराद् अवतरन् ब्रह्मचारी वटुभ्याम् अदर्शि। अर्थात इति संश्रुत्य, इस प्रकार सुन सुन करके बात करके, उष्णम निश्वस्य, उष्ण निश्वास लेकर के, यावत सोपि किंचित वक्तुम येष, वह गौर वटु भी कुछ बोलना ही चाह रहा था, तभी अकस्मात अचानक ही पर्वत शिखरे, पर्वत के शिखर पर निपपात, यानी पर्वत के शिखर पर उभयोर दृष्टि, दोनों की दृष्टि पड़ी। तस्मिन पर्वते, उस पर्वत पर एकः महान कंदरः आसीत्, एक महान कंदर या एक महान गुफा थी।
तस्मिन्नेव गुहायाम, उसी गुफा में महामुनि एक एक महामुनि समाधि में स्थित थे, समाधि लेकर अपने योग कार्य में निरत थे। कदा स समाधि अंगीकृतवान, कब उन्होंने समाधि स्वीकार की, इति कोपि न वेत्ति, इस विषय में कोई भी नहीं जानता है। ग्रामणी यानी ग्रामीण प्रधान जो है, गांव के प्रधान को ग्रामणी कहते हैं, और ग्रामीण यानी गांव में निवास करने वाले, ग्रामः यानी समुदाय, तो ग्राम प्रधान और गांव के निवासियों के समुदाय वहाँ पर समागत्य बीच बीच में मध्य मध्य तम पूजयंती, उनकी पूजना, उनकी पूजा करते थे, उन्हें प्रणाम करते थे और उनकी स्तुति करते थे। कुछ लोग उन्हें कपिल के नाम से उन पर विश्वास करते थे, कुछ लोग लोमश, कुछ लोग जैगीषव्य ऋषि के रूप में और कुछ लोग मार्कंडेय ऋषि के रूप में उनमें अपना विश्वास प्रकट करते थे। वे ही मुनि इस समय शिखर से उतरकर उतरते हुए ब्रह्मचारी वटुओं ने उन्हें देखा। आइए इनके शब्दों को जानते हैं। यहाँ पर ये शब्द जो है वो इस धातु से लिट लकार में है, प्रथम पुरुष एक वचन में निष्पन्न हुआ है। इसी प्रकार निपपात भी नि उपसर्ग पूर्वक पा धातु से प्रथम पुरुष एक वचन में लिट लकार में निष्पन्न होता है। ग्रामणी ग्रामीण ग्रामा में ग्रामण्यश्च ग्रामीणाश्च ग्रामणी ग्रामीणाः इस प्रकार से इतरेतर द्वंद्व हुआ है। आगे तेषाम ग्रामाः, यहाँ पे षष्ठी तत्पुरुष होकर तेषाम समूह ग्रामणी ग्रामीण ग्रामा बना है। ग्रामणी शब्द में ग्राम शब्द पूर्वक ग्राम उपपद पूर्वक ये धातु से किप प्रत्यय करने पर ग्रामणी शब्द बनता है। ग्रामीण में ग्रामादि खयों से यह प्रत्यय होकर खय प्रत्यय होकर ग्रामीण शब्द बना। कंदर के लिए यह दरी शब्द भी प्रयोग होता है। आदर्शी में हम देख रहे हैं दृश्य धातु से कर्मवाच्य में यह प्रथम पुरुष एक वचन में शब्द बना है। आगे अहो प्रबुद्धो मुनि प्रबुद्धो मुनि इत एव आगच्छति इत एव आगच्छति सत्कार्योऽयं सत्कार्योऽयम् इति तौ संभ्रान्तौ बभूवतु। अथ संपादित संध्यावंदनादिक्रिये समायाते गुरौ तदाज्ञया नित्यनियम संपादनाय प्रयाते गौरवटौ छात्रगणसहकारेण प्रस्तुतासु च स्वागत सामग्रीषु इत आगम्यतां सनाथ्यताम् एष आश्रमः इति सप्रमा सप्रणामम् अभिगम्य वदत्सु निखिलेषु योगिराज आगत्य तन्निर्दिष्ट काष्ठपीठं भास्वान् इव उदयगिरिम् आरुरोह उपाविशच्च। अर्थात अहो मुनि जाग चुके हैं, प्रबुद्ध हो चुके हैं, यही आ रहे हैं, इधर ही आ रहे हैं, अब उनका सत्कार करना चाहिए। इस प्रकार से संभ्रांत होकर वे दोनों ही बालक, वे दोनों ही ब्रह्मचारी वटु बात करने लगे। इसके अनंतर संपूर्ण अपने संध्या वंदन अधिकारियों को संपादित करने के पश्चात गुरु के आने पर तदाज्ञा, उनकी आज्ञा से नित्य नियम संपादन के लिए गौरवटु प्रस्थित हो गया। यानी गौरवटु जो विलंब से जगा था वह अपने नित्य कर्मों के संपादन के लिए वहाँ से निकल पड़ता है। यहाँ पर हम भाव में यहाँ सप्तमी विभक्ति देख रहे हैं। छात्रगण के सहकार से, यानी छात्रगण जो यहाँ उपस्थित थे उनकी सहायता से जो हमारे योगीराज आए हैं उनके स्वागत के लिए, उनके स्वागत के लिए अनेक सामग्रियाँ उपस्थित हो चुकी है। इत आगम्यताम सनाथ्यताम एष आश्रम, इस प्रकार से निवेदन ब्रह्मचारियों के वटु के जो गुरु है वे करते हैं और कहते हैं, प्रणाम के साथ उनसे कहते हैं कि योगीराज यहाँ पर आकर के इस काष्ठपीठ पर आप विराजमान हो। और वे योगीराज उन्हीं के निर्देश के अनुसार जो काष्ठपीठ उन्हें निर्देशित की गई थी उस पर भगवान भास्कर के समान, जिस प्रकार भगवान भास्कर उदयगिरी पर आरूढ़ आरूढ़ होते हैं, उसी प्रकार वे योगीराज भी उस निर्दिष्ट काष्ठपीठ पर उपाविशत यानी बैठ गए। इसमें विशेष शब्द जो हम देखते हैं कुछ, यहाँ पे संध्यायाः वंदनम, संध्या वंदनम, संध्या वंदनम आदिर्यासां ताः संध्यावंदनादि क्रियाः ताश्चामी क्रियाश्चेति संपादित ताश्च अमी क्रियाः संध्यावंदनादि क्रियाः समापिताः संध्यावंदनादि क्रिया येन सह समापित संध्या संध्यावंदनादि क्रियः तस्मिन् संध्यावंदनादि क्रिया, इस प्रकार से यहाँ पे षष्ठी तत्पुरुष बहुव्रीहि आदि समास होते हैं। नित्याः नियमाः नित्य नियमाः षष्ठी तत्पुरुष तेषां संपादनाय तेषां संपादनं नित्य नियम संपादनं तस्मै नित्य नियम संपादनाय, इस प्रकार यहाँ पे तत्पुरुष समास हुआ है। यहाँ पे आरुरोह पद भी हम देखते हैं, प्रथम पुरुष एक वचन में निष्पन्न है लिट लकार में, और उपाविशद शब्द जो है उप और विष पूर्वक लंग लकार के प्रथम पुरुष में निष्पन्न होता है। आगे तस्मिन् पूज्यमाने योगिराज उत्थितः इति इति आयातः इति च आकर्ण परम कर्ण परंपरया बहवो जना परितः स्थिताः सुघटितं शरीरं सांद्रां जटां विशालानि अंगानि अंगार प्रतिमे नयने मधुरां गंभीरां च वाचं वर्णयन्तश्चकिता इव संजाताः। इसके बाद यहाँ पर योगीराज का वर्णन है। वे कहते हैं कि तस्मिन पूज्य माने, इस प्रकार से जब पूजा अर्चना उनका स्वागत सत्कार योगीराज का हो गया, उसके पश्चात योगीराज उत्थितः, योगीराज जब उठ चुके हैं, इति आया था, इधर आ चुके हैं, ऐसा आकर्ण सुन करके कर्ण परंपराया यानी एक दूसरे से सुन करके ये सारी बात गांव में बहल चुकी थी, जिसके कारण बहवः जना परितः स्थिता, बहुत सारे लोग जो ग्रामीणी थे, जो ग्रामीण जन थे, वे वहाँ पर उपस्थित होते हैं। और कहते हैं योगीराज का जो स्वरूप वर्णन है आगे कवि करते हैं और वो कहते हैं सुघटितम शरीरम, योगीराज का शरीर कैसा था, सुघटित था, बहुत ही सुंदर रीति से बनाया हुआ ऐसा प्रतीत होता था। सांद्राम जटाम, उनकी जटाएं अत्यधिक घनी थी। विशालानी अंगानी, उनके अंग प्रत्यंग बड़े ही विशाल थे। अंगार प्रतिमे नयने, उनके नयन उनके नेत्र मानो अंगार बरसा रहे हो, यानी अग्नि के समान देदीप्यमान थे, प्रज्वल्यमान थे। मधुराम गंभीराम च वाचम, और उनकी वाणी कैसे थी, मधुर थी, गंभीर थी। उनका वर्णन करते हुए सभी लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं।
इसमें जो विशेष शब्द आए हैं उनको जानते हैं। योगिराट शब्द जो यहाँ पर विशेष है, योगिनाम राजा, योगिराट, योगिन शब्द से, योगिन और राज शब्द से क्विप प्रत्यय करने पर योगिराज शब्द सिद्ध होता है। अंगार प्रतिमे, अंगारः प्रतिमा उपमानम ययो होते अंगार प्रतिमे, यहाँ पर ये नयन के विशेषण बने हैं। अंगम प्रतीको अवयवो अपघनो अथ इत्यमर इत्यादि शब्द वहाँ पे समानार्थक प्रयोग होते हैं। इसी प्रकार गात्र यानी शरीर के लिए कलेवरम, गात्रम, वपुः, संहननम, शरीरम, वर्ष्म, विग्रह, काय, देह, ये सभी शब्द प्रयोग होते हैं, ये समानार्थक हैं। संजाता शब्द सम उपसर्ग पूर्वक जन धातु से क्ता प्रत्यय करने पर निष्पन्न होता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि किस प्रकार भगवान भास्कर से प्रारंभ होकर भगवान भास्कर का प्रारंभ में वर्णन है, जो कि भारतीय संस्कृति में अत्यंत महत्व रखते हैं। उसके बाद ब्रह्मचारी वटु, जो गौर वटु का, गौर सिंह का वर्णन है, तदनंतर श्याम वटु का वर्णन है और उसके बाद योगीराज का सामान्य स्वरूप का वर्णन किया गया है। इस प्रस्तुत पाठ में हमने इन सभी के बारे में जाना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः मिलामः।